तो बहुत बहुत स्वागत है जोरदार तरीके से मेरे NDA के जितने भी लाल हैं। फाइनली स्कोर मैं हमेशा लेके आता हूं और ये वीडियो मेरे दिल से बहुत करीब होता है, क्योंकि जब फाइनल स्कोर मैं बताता हूं तो देश के अंदर बहुत सारी सच्चाई मैं बाहर लाता हूं। बहुत सारे बच्चे भ्रम में जी रहे होते हैं, बहुत सारे बड़ी बड़ी लंबी लंबी छोड़ रहे होते हैं, कुछ स्टेज पे भी आकर के ढेर सारे फेक कमिटमेंट दे रहे होते हैं। बट मुझे लगता है कि सच को उजागर करना बहुत ज़रूरी है और ये सच है जो मैं आपके सामने लेके हाजिर हूँ। मुझे पर्सनली दुख भी है कि इस तरह के वीडियोस को कम देखते हैं मेरे NDA एस्पिरेंट या सीडीएस के एस्पिरेंट। आज बच्चे से पूछ लो बैठ करके कि रिटर्न का कट ऑफ क्या गया है, एसएसबी का हाईएस्ट स्कोर क्या गया है, क्या रिटर्न का जो लोवेस्ट कट ऑफ है उसके साथ कोई बच्चा रिकमेंड भी हो गया। मान लीजिए कि जैसे मैंने आपको एक वीडियो में बताया था कि 291 का कट ऑफ का कैंडिडेट रिटर्न क्वालिफाई कर गया, क्योंकि 291 जो है कट ऑफ ही गया NDA written examination 2024 फर्स्ट का, तो क्या उसके भी चांस हैं एसएसबी को लेकर? मुझसे बच्चे अक्सर पूछते भी रहते हैं सर इतना लोवेस्ट स्कोर मेरा है, मैं एसएसबी देने जाऊँ भी कि ना जाऊँ। वो भी बच्चा रिकमेंड होता है और 400 के अंदर अपनी सीट रिजर्व करता है। सारी वीडियोस में आज स्पष्ट तौर पर बताऊंगा। एंड दिल से बहुत बहुत कांग्रेचुलेसन जितने भी प्राउड MKC ने इस लिस्ट में अपना नाम दर्ज किए हैं। आप उनकी वीडियोस देख चुके हैं ऑलरेडी हमारे चैनल पे सिलेक्शन की, और उनके इंटरव्यूज़ देख चुके हैं, तो ऑब्वियसली आप उनकी रैंक भी वाया नेम यहाँ पे सर्च कर सकते हैं, सब डिटेल आपको मिल जाएगी प्रॉपर तरीके से। और जो बच्चे भी रिकमेंड हुए हैं सबको बहुत बहुत कांग्रेचुलेसन। और मुझे लगता है कि ये एक आई ओपनर जो है रिपोर्ट होती है जो मैं लेके हमेशा आता हूँ। मैं हवाबाजी को दूर करके एक सच्चाई लाना चाहता हूँ, क्योंकि मैं चाहता हूँ कि फिर से वही मजाक जो 2024 में आपके साथ किया गया है, चाहे वो NDA फर्स्ट हो चाहे NDA सेकंड, वो 2025 में रिपीट ना हो, चाहे NDA फर्स्ट 2025 है चाहे NDA सेकंड 2025 हो। हवा में जीना बंद करना होगा, सच्चाई से आना होगा। मुझे लगता है ईमानदारी से जो बच्चा मेहनत कर रहा है ना यार, वो सफलता पा रहा है। और कितना दुर्भाग्यपूर्ण है यार कि 291 का कट ऑफ, मतलब इससे भी लोएस्ट कुछ कट ऑफ हो सकता है क्या? बिलो 33%। कहते थे बोर्ड एग्जाम में भी पास होते थे भैया तो 33% का मार्क था, उससे भी लो चला गया है और डे बाय डे लो ही जाता जा रहा है एग्जैक्टली। और इसका बड़े स्ट्रेट कारण है, क्योंकि कहीं ना कहीं आपने स्वयं पे भरोसा खोया है और उन फेक भरोसे पे जी रहे हैं जिनके दम पे आप असफलता दर प्रतिदर पाते ही चले जा रहे हैं। तो जागना होगा, उठना होगा, समझना होगा और कुछ नई दिशा में सही ढंग से करना होगा। और मैं लगातार प्रयास करूंगा अपने हर वीडियोस में इस चीज़ के प्रति बेहतर अवेयर करने के लिए। और मैं बड़ा प्राउडली कहता हूं कि हमें नाज है कि हम ईमानदारी से मेहनत करते हैं। जो बच्चे हमारे साथ MKC परिवार में Major Kalshi Classes में ईमानदारी से मेहनत करते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन, मुझे गर्व है कि वो ईमानदारी से रिटर्न भी निकालते हैं। और मुझे गर्व है कि ऑफलाइन हमारे साथ एसएसबी की निरंतर मेहनत करके रियल में वो एसएसबी भी क्वालिफाई करते हैं। देश में बहुत सारे फेक रिजल्ट्स देखने को मिलते हैं, बहुत सारा दुख मुझे होता है, बट कहते हैं ना कि बहुत सारी बातें कहने को नहीं है, समझदार के लिए इशारा काफ़ी है और समझदार हैं तो इशारा मैं दे रहा हूं आपको कि इस भ्रम से बाहर निकलिए, सच्चाई में उठिए, जागिए। 2024 का जो होना था वो हो गया, 2025 नहीं बर्बाद होना चाहिए। और छः एसएसबी के मौके हैं आपके पास, दो NDA है और जे एग्ज़ाम भी अपीयर होकर के चार डायरेक्ट एसएसबी लेनी है। केवल सोचने मात्र से नहीं होगा, इसके लिए उठ खड़ा होना होगा, प्रयास करना होगा, तब जाके वो चीज़ आपके लिए टेक्निकली संभव हो पाएगी।
तो बहुत अहम हो जाता है मेरे लाल सच्चाई के साथ काम करना। और मैं गर्व से कहता हूँ MKC का हिस्सा बनने पे हर बच्चे को 2025 में बस ईमानदारी से मेहनत कर लीजिए, जिस सच्चाई के साथ हम काम करते हैं एक्चुअल में कॉन्सेप्ट को बिल्कुल जीरो से टॉप लेवल तक ले जाना। उस कॉन्सेप्ट को ले जाने के बाद आपको हम मिसलेनियस क्वेश्चंस तो करा ही रहे हैं, पैरेलली हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी करा रहे हैं उन टॉपिक पे जो गत 10 वर्षों में यूपीएससी ने NDA एग्जाम के थ्रू पूछा है उन क्वेश्चंस को। और एग्जैक्टली उस कॉन्सेप्ट को पढ़ने के बाद उन क्वेश्चंस को आप कर पा रहे हैं, तब तो आपके कॉन्सेप्ट का लेवल सही है। अगर आप नहीं कर पा रहे हैं बच्चा तो आप भ्रम में जी रहे हैं, आपसे कुछ होना हवाना नहीं है, केवल डायलॉग बाजी चलेगी, नथिंग एल्स ओवरऑल। तो थोड़ा जागिए, उठिए, फौजी बनने जा रहे हो यार, सच्चाई देखना और अपनी आंख नाक कान खुला रखना सीखो। किसी दूसरे के स्टेटमेंट से आप जंग नहीं लड़ोगे, जंग हमेशा खुद के दम पे लड़ी जाती है। और यूपीएससी भी बच्चा खुद के भरोसे से क्वालिफाई करता है, बस ज़रूरत उसको होती है एक सही गाइडेंस और सही सपोर्ट की। और मैं गर्व से कहता हूं कि देश के अंदर उस ईमानदारी के साथ गाइडेंस आपको मिलेगा केवल MKC परिवार में, देश के one of the best teacher team के माध्यम से। आइए रिजल्ट्स के कुछ आपको प्रतियां समझा देता हूं, बहुत सारे बच्चे इसके बारे में जानते नहीं हैं एक्चुअली। NDA ने फर्स्ट एग्जामिनेशन का रिकमेंडेड कैंडिडेट 641 की टोटल लिस्ट रही। आपको पता ही है कि 641 बच्चे, मैं लगातार वीडियोस पे बना भी रहा हूँ और मैं वीडियो इसलिए बनाता हूँ कि भाई NDA की तैयारी कर रहे हो तो वीडियो ज़रूरी है। देखो NDA में 641 कोई रैंक वैंक नहीं होती है, ये टोटल बच्चे हैं जो शॉर्टलिस्ट किए गए हैं। इसको भी लेके बड़ा भ्रम इस देश में चलता है, भौकालबाजी बनाई जाती है कि रैंक 1 रैंक 2, ये सब फेक बातें हैं, फौज में इसका कोई मतलब नहीं है। ये क्रम संख्या हमारी होती है, ठीक है, इसमें कोई रैंक नहीं है। ऑब्वियसली स्कोर के हिसाब से बच्चा ऊपर है, बट हर बच्चा जो रिकमेंड हुआ है फौज के अंदर वो सबका सब फर्स्ट रैंक डिजर्व करता है और फर्स्ट रैंक कैटेगरी में, क्योंकि फौज में सिलेक्शन का अपना एक पैरामीटर है, उस पैरामीटर को जो टच करता है वही एग्जैक्टली रिकमेंड होता है। तो यहाँ कोई रैंक का केस नहीं, तो मैं रैंक बताने नहीं आया हूँ। स्कोर की बात करें तो बड़ा सरप्राइजिंग है, बहुत कुछ इंटरेस्टिंग रहा। जैसे अमनप्रीत हम क्रम संख्या 1 पे जब देखते हैं तो पाँच सौ चौवन रिटर्न में स्कोर रहा बच्चे का और 444 इस बच्चे का एसएसबी का, टोटल 998 का स्कोर रहा। ये भी गिरा क्योंकि ऑब्वियसली क्रम संख्या 1 पे अमूमन हम बच्चों को जो स्कोर देखते थे वो 1000 के अबव देखते थे, बट वो डाउन हुआ है यहाँ पे। टेक्निकली तभी बच्चे ने रिटर्न और एसएसबी दोनों में अच्छा किया है। वहीं हार्दिक गर्ग की बात करें तो 469 बच्चे का रिटर्न में रहा, लेकिन उसने एसएसबी में बेस्ट स्कोर किया, टॉप स्कोरर है ये। 524 का मार्क्स लाना एसएसबी में बड़ी बात है। डिस्कशन क्या है कि क्या 291 जो सबसे लोएस्ट मार्क्स है वो भी पाने वाला सर रिकमेंड हुआ है क्या? तो आपको जान के बड़ा इंटरेस्टिंग लगेगा। इसमें आप 327 रैंक ओपन कर लीजिए, बड़ा इंटरेस्टिंग वाक्य आपके सामने लाने जा रहा हूं मैं। बच्चे कहते हैं क्या वो 400 के अंदर भी जगह बना लेते हैं? तो मैं आपको दिखाता हूं कि वो जगह कैसे बनाते हैं। 327 का स्कोर रैंक देखिए बच्चे का, 291 का रिटर्न स्कोर, ध्यान से देख लीजिए, दीक्षांत दिसावर बच्चे का नाम है। 291 का स्कोर मेरे बच्चे का है, 327 रैंक, और एसएसबी में स्कोर लेकिन कमाल का 455 और इस स्कोर के आधार पे 746 कैंडिडेट का स्कोर बनता है और ये कैंडिडेट 327 की रैंक पा गया रिटर्न में मात्र इतने लो स्कोर से। तो बहुत सारे बच्चे NDA के सेकंड के हैं, उनको लगता है मेरा लो स्कोर अभी बैठे हुए हैं। मत बैठो यार, जैसे रिटर्न के 900 नंबर होते हैं ना लाल, वैसे ही एसएसबी के भी 900 नंबर हैं। उठिए, जगिए और प्रयास करिए। जो होना था रिटर्न में हो गया NDA सेकंड 2024 में। अब बेस्ट स्कोर एसएसबी में ला दो, जिससे कि मेरिट में टॉप रैंकर में आप आ जाओ, टॉप पोजीशंस पे आ जाओ, टॉप नंबर या क्रमांक संख्या पे आ जाओ और आप श्योर शॉट हो जाओ। तो जगो, ये दिखाने के लिए कर रहा हूँ। और एक बड़ा इंटरेस्टिंग वाक्य आपको दिखाता हूँ। कभी-कभी लोग मुझसे पूछते हैं कि सर लोवेस्ट एसएसबी स्कोर पे भी कोई पोजीशन बनाई जा सकती है क्या? तो मैं एक इंटरेस्टिंग यहीं पे शेयर करता हूँ आपके सामने। देखिए 337, इस बच्ची का नाम है माहिरा श्रीवास्तव। एग्जैक्टली इसका एसएसबी का सबसे लोएस्ट स्कोर इस बार गया है 360 का। 360 स्कोर लिया, बट बच्ची का रिटर्न स्कोर देखो तो 383, इसको मिला के 743 बच्ची ने स्कोर किया और एग्जैक्टली इसने भी 337 रैंक, मतलब एसएसबी के लोएस्ट स्कोर वाली बच्ची भी रिकमेंड हो गई और रिटर्न के भी लोएस्ट स्कोर वाला बच्चा रिकमेंड हो गया, ठीक है ना। उसका भी नाम आपने ध्यान से देख लिया, मैंने आपको दिखा दिया प्रॉपर तरीके से। दीक्षांत की बात कर रहा था मैं और यहाँ माहिरा की बात कर रहा था। दोनों एग्जाम्पल बड़े ही इंटरेस्टिंग एग्जाम्पल आपके सामने सेट हैं कि एसएसबी का लो स्कोर लेके रिटर्न स्कोर दम पे उसने फाइनल अपनी जगह बनाई और रिटर्न में 291 के सबसे लोएस्ट स्कोर को लेकर के अपने में एसएसबी का बेस्ट स्कोर लेकर उसने भी बनाई। तो भाई देखो, दोनों ही पार्ट पे मेहनत करना है, रिटर्न पे भी करना है, एसएसबी पे। आज हम 90 डेज का एसएसबी प्रोग्राम क्यों ऑफर करते हैं NDA के बच्चे के लिए, सीडीएस के बच्चे, किसी भी एंट्री के लिए? सबसे बड़ा एसएसबी का प्रोग्राम हमने भारत का दिया है। रीज़न क्या है? बिकॉज ये कोई कोटा पूर्ति नहीं है कि आप आए, टेस्ट दिए, भाग गए। नहीं, इस टेस्ट के दौरान 14 दिन 20 दिन में कुछ नहीं होता। आप एक बार टेस्ट देते हैं तो एग्जैक्टली आपका हमको पता चलता है कि आपका परफॉर्मेंस और स्टैंडर्ड क्या है एग्जैक्टली। उस टेस्ट के बाद हम आपकी फीडबैक पे काम करते हैं, डेवलपमेंट पे काम करते हैं, फिर से पुनः टेस्ट कंडक्ट करते हैं और देखते हैं आप में इंप्रूवमेंट वो हुए कि नहीं हुए। तो यार देखो, ये सतत डेवलपमेंट का प्रोसेस है, एक बार में कुछ नहीं होता है। इतना time lot of candidate they have a lack of communication problem, मतलब उनका कम्युनिकेशन ही ठीक नहीं है। आप ना लिख के अपनी बात कह पा रहे हो, ना बोल के पा रहे हो, और वो 12 दिन में कैसे हो जाएगा लिखना बोलना भाई? उसके लिए आपको आके टाइम देना पड़ेगा हमें, और टाइम देंगे तभी श्योर शॉर्ट रिकमेंडेशन होगा। And we are creating the best result in India, तो this is the only reason, यही सबसे बड़ा रीजन है जिससे हम बेस्ट रिजल्ट क्रिएट कर रहे हैं आज के डेट में। तो मैं आपको यही कहना चाहता हूँ कि जो भी NDA सेकंड 2024 क्वालिफाई किए हैं, बैठिए मत, उठिए, खड़े होइए। 900 नंबर का रिटर्न था तो 900 नंबर का एसएसबी भी है और उसके लिए भी बेस्ट MKC ही करेगा, ये ध्यान रखिएगा। तो बिल्कुल कॉल करके आप हमारे साथ जुड़ जाइए ऑफिशियल नंबर पे जो आपको डैशबोर्ड पे दिखाई दे रहा होगा। इस तरीके बाद आते हैं, लोएस्ट स्कोर कैटेगरी चली रही है तो 641 में टोटल लोएस्ट स्कोर क्या गया, 654 गया, जिसमें वर्षा एक बच्ची है, 294 इसका रिटर्न में रहा, 360 इसका लोएस्ट एसएसबी का रहा। रिटर्न का तो लोएस्ट नहीं कहा जाए क्योंकि 291 है।
और 644 स्कोर रहे, 641 बच्ची की रैंक गई है। यहाँ पे रैंक क्या कम संख्या गई हुई है। तो ये लिस्ट है, बच्चे मुझसे बहुत पूछ रहे थे कि सर 400 के बाद जो रैंक्स हैं उनके भी रिकमेंडेशन के हिसाब से, तो उसका एक स्पेशल वीडियो मैंने बनाया था, दिखाई देगा आपको, इसके डिस्क्रिप्शन में भी डालेंगे और दिख भी रहा होगा। वो वीडियो जरूर आप जो है देखिए ध्यान से और उसके आधार पर काम करिए और आपको क्लैरिटी मिल जाएगी। आशा करता हूँ क्लियर हो गया होगा कि रिटर्न का लो स्कोर है, घबराओ मत, एसएसबी में हम लाएंगे। एसएसबी में बहुत अच्छा करने का पोटेंशियल नहीं है तो रिटर्न के लिए अभी से मेहनत करना शुरू कर दो। मेहनत तो करना पड़ेगा और भ्रम से जागो यार, अब इससे लोएस्ट स्कोर कुछ नहीं हो सकता और मेहनत से ही आप अपनी सफलता तय कर सकते हैं। ये थी अपडेट जो मुझे देनी थी। आशा करता हूँ कुछ तो समझ आया होगा और ये वीडियो मैं चाहूँगा प्लीज़ सभी NDA एस्पिरेंट तक जरूर पहुँचे, क्योंकि सच पहुँचाना बहुत ज़रूरी है, नहीं तो ज़्यादा से ज़्यादा इस देश में जिस तरह का भ्रम लोग फैलाने का कार्य कर रहे हैं केवल असफलता मिलेगी। आप बच्चे बहुत टैलेंटेड हैं, बस भरोसा रखो यार, फौजी बनने जा रहे हो, खुद पे भरोसा रखो, MKC पे भरोसा रखो। हमारा वादा है कि हम श्योर शॉट आपको वर्दी दिलाएंगे और पुणे नेशनल डिफेंस एकेडमी का आपको हिस्सा बनाएंगे। Thank you so much, wish you good luck. जय हिंद, जय भारत।